दिल्ली में नगर निगम का चुनाव बिते दिन संपर्ण हो गया जिसके बाद इसको लेकर राश्ट्रिय लोक जनशक्ती पार्टी के राश्ट्रिय धक्ष और केंद्र मंत्री पश्रुपती कुमार पारस ने बड़ा दावा किया है। बिहार के मुख्य मंत्रे नितिश कुमार पर हमला करते हुए कहा कि शराब बंदी कानून पूरी तरह से फेल है। नितिश कुमार शराब बंदी को सफल नहीं कर पा रहे हैं। है ही नहीं। इसलिए नितिश कुमार को हर हाल में शराब और तारी खोल देना चाहिए। वैसे भी अब उनसे शराब बंदी संभल तो रहा नहीं है और सियासत की कुरसी संभाले बैठे है। उन्होंने कहा कि यदि बिहार में शराब बंदी होती है तो आए दिन यह सूचना नहीं मिलती कि शराब पीने की वजह से मौत हो गई है। प्रमाड है कि राज्य में शराब बंदी कानून लागू नहीं है इसलिए इसे पूरी तरह से चालू कर दिना चाहिए। करने की मांग कर चुके हैं। बहराल अब यह देखना होगा कि क्या नितेश कुमार इन बातों पर ध्यान देते हैं या फिर बिहार में शराब बंदी कानून लागू रहती है।